आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने पेटी एम की फुल के बाइसी कैसे कर सकते हैं घर बैठे तो इस वीडियो को लाश्ट तक देखते रहिए यह वीडियो आपके लिए काफी एलफोल होने वाली है तो सबसे पहले ही आपका पेटी एम पर एक अकाउंट होना चाहिए यदि आपका पेटी एम पर अकाउंट नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने पेटी एम एप का लिंक दे दिया है आपको उस link पे click करके PTM को download कर लेना है और download कर लेने के बाद में उस पे एक account बना लेना है account simply बन जाएगा आप अपना number type करेंगे और OTP ये automatic detect कर लेता है और आपका account बन जाएगा PTM में इसके बाद में आप PTM को open करेंगे और जैसे ही आप open करेंगे आपके सामने कोछ ऐसा interface आएगा यहाँ पे अब उपर side में आपको आपका profile icon देखेगा आप उस पे click करेंगे इसके बाद में आप अपने profile icon पे दोबारा click करेंगे अब यहां पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, अब नीचे आपको लिखा देखेगा, activate, wallet, status, activate, ऐसा लिखा देखेगा, आप यहां पे अपग्रेट के क्लिक करेंगे, अब यहां भी यह है, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, अब यहां पे ऊपर द अपना आधार कार्ड नमबर डालेंगे और नम डालेंगे और आपकी यहां पर MINI KYC हो जाएगी MINI KYC में आपको 10,000 रोपय तक की लिमिट रहती है BOLLEट लिमिट आप MINI KYC से कर सकते हैं अब मैं आपको यहां पर यह बताऊंगा आप अपने बॉलेट से अपने फ्रेंड को पैसे सेंड कर सकते हैं, ट्रांसफर मनी टू बेंक, आप अपने बॉलेट से अपने बेंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, maintain balance up to 1 lakh आप अपने PTM बॉलेट में 1,00,000 रुपए तक का transaction कर सकते हैं और आप यहाँ पर फोर्थ नमबर पर देख सकते हैं open saving account आप यहाँ प्यादी PTM की full KYC complete कर लेते हैं तो आप PTM में अपना saving account भी open कर सकते हैं और यह सब आप पढ़ लें इसके बाद में नीशे आपको option देखेगा upgrade your account now आप इस वाले option पर click करेंगे अब यहाँ पर आपके सामने कोश्य से interface आएगा अब आप तीन तरीके से अपनी PTM की KYC complete कर सकते हैं पहला तरीका है PTM की BDU KYC का आप BDU KYC से PTM की KYC कर सकते हैं इसमें आपको basically यह करना रहता है कि आपसे एक PTM का agent जुड़ जाता है और PTM का agent आपसे जुड़ जाता है आप अपना उसको आधार card, pen card दिखाते हैं और आपकी KYC complete हो जाती है वीडियो KYC में और यह second number का option है बिजटे नियर वाई KYC स्टोर आप इस वाले option से किसी नज़दी की अपनी PTM स्टोर पे जा सकते हैं KYC स्टोर पे और वहाँ पे जाके करवा सकते हैं आप जैसे कि आप इस पे क्लिक करेंगे विजटे नियर वाई KYC स्टोर पे और आप यहाँ पे allow करेंगे यह जो भी permission मांगता है इसके बाद में आपके सामने यहाँ पे यह जो सारे स्टोर हैं इनका address आ जाएगा और phone number भी आ जाएंगे आप इनक कॉल कर सकते हैं यह आप direction पे क्लिक करके इनका address भी देख सकते हैं तो इस type से आप KYC स्टोर पे जाके भी KYC करवा सकते हैं और अब हम यहाँ पे बैक जाएंगे और यह third number का option आपको देखेगा KYC at your door step यह जो third वाला option है इस पे आप अपने यहाँ पे आप अपना address डालते हैं और आपका एक agent आता है आपके पास और वो KYC करके जाता है आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे KYC at your door step पे और आप यहाँ पे अपना name house number और area का pin code और city, state यह name बगएर टाइप करेंगे और proceed पे करेंगे तो आपके एक आपको time दे दिया जाएगा उस time पे आपके गर पे एक agent आएगा और वो आपकी KYC गर पे करके जाएगा लेकिन इसमें यह है कि थोड़ा आपको charge लगेगा आप यहाँ पे देख सकते हैं verification का आपको तेड़ो सो रोपे के लगबग charge लग जाएगा यदि आप agent को गर पे बुलाते हैं तो राइट और आप यहाँ पे बैक जाएगे अब यहाँ पे आपको बताऊंगा कि आप किस टाइप से video KYC कर सकते हैं राइट यह जो दो KYC मैं आपको बता चुक हूँ कि आप इस टाइप से अपने गर पे कर सकते हैं और store पे कर सकते हैं अब यह बीडियो KYC करने के लिए आप उपर Videoивается पे क्लिक करेंगे और जैसे ही है आप क्लिक करेंगे Video के वाई सी पे अब यहांपे आप अपना आधार का नमबर टाइब करेंगे First में आप यहांपे अपने आधार का नमबर टाइब कर लें राइट इसके बाद में आपको नीचे अपना name type कर देना है जो भी आपका name आदार कार्ट पे हो वो नाम में आप यहाँ पे type कर दें और इसके बाद में आप यह जो आपको accept and continue यह जो आपको I agree का option देखेगा आप इसे tick कर दें इस box को इसके बाद में नीचे आप proceed पे click कर दें और जैसे ही आप proceed पे click कर देंगे अब यहाँ पे आपके mobile number पे एक OTP आएगा और वो OTP आप यह पे type कर देंगे इसके बाद में यह कुछ guidance देता है आप उन्हें accept कर लेंगे इसके बाद में आपसे एक agent जुड़ जाएगा आपसे एक PTM का agent जुड़ जाएगा आप अपना आदार कार्ड और pen card अपने पास में रख लें और वो आपसे आपका आदार कार्ड या pen card दखाने को कहेगा आप उसे video KYC में अपना pen card दखा दें आपका pen card original होना चाहिए जो post से आता है अपना वो बाला pen card होना चाहिए duplicate वाला pen card नहीं चलेगा इसमें राइट तो आप अपना original pen card रख लें और वो आपसे आपकी date of birth बगेरा और ये father's name बगेरा कुछ details confirm करता है और आपका pen card देखता है इसके बाद में ये आपकी KYC अप्रूब कर देता है और 18 गंटे में आपकी KYC हो जाती है और फिर आप अपनी KYC का सारा कर सकते हैं जो भी आप करना चाहते हैं तो इस टाइप से आप PTM की KYC कर सकते हैं और एक बात और यह दी आपकी एज 18 साल से कम है और फिर आप अपनी PTM की KYC कैसे कर सकते हैं तो आप अपनी family में जिस किसी की भी उमर 18 साल से जादा हो आप उनकी details डालने है जैसे आधार कार्ट और pen card और आप उनी को जैसे agent जोड़े तो आप उनी की video KYC पर call करवा दें और बोल देंगे कि मेरा ये pen card और आधार कार्ट है और आपकी KYC आप अपने parent या घर में किसी बड़े के भी आधार कार्ट पैन कार्ट से कर सकते हैं तो इस टाइप से आप अपने PTM की full KYC कम्प्लीट कर सकते हैं I hope इस video से आपकी कोछ help होई होगी और यदि इस video से आपकी कोछ help होई हो तो आप इस video को like करें साथी ऐसी ही helpful video प्राप्त करने के लिए आप इस channel को subscribe कर लें और bell icon की गंटी को भी दबा लें ताकि आप से कोई भी video miss ना हो Thanks for watching video